गुजरात के महसाडा में निर्मान स्थल पर मिट्टी धसनी से पांच मजदूरों की मौत हो गई पुलिस ने इसकी जानकारी दी ये घटना कादी शहर में घटी जासलपुर गाउं में एक फैक्टरी के लिए कई मजदूर भूमी गट टैंक के लिए गड़ा खोद रहे थे इस दोरान मिट्टी धस गई और मजदूर उसमें दब गई एक अधिकारी ने बताया कि चार से तीन मजदूरों के फसे होने की संभावना है घटना स्थल पर बचाप का रह जारी है गुजरात के में साना जिले में बड़ा हाथसा हो गया कादी तालुक के जासलपुर गाउं के पास एक नर्माण स्थल पर पांच लोगों की मौत हो गई है हाथसी की वज़ा मिट्टी धसना बताया जा रहा है जिसके चलते पांच मजदूरों की दर्दनाक मौत हो गई है चार से पांच मजदूरों के अब भी फसे होने की आशंका है जानकारी के मुताबक यहां एक फैक्टरी के लिए अंडरग्राउंड टैंक लगाने का काम चल रहा था इसी दोरान अचानक मिट्टी धसी और मौके पर काम कर रहे मजदूर फस गए घटना की सूचना मिलते ही मौके रेस्क्यू टीम भी पहुची और बचाव अभ्यान शुरू कर दिया मौके पर एंबुलेंस और पुलिस की टीमें भी मौजोद है यहाथ सा महसाना जिले के कड़ी तालुग के जसलपुर गाउं के पास हुआ जहां एक नीजी कंपनी की दिवार गिरने से कई लोगों के फसे होने की आशंका है प्रशासन ने बचाव कारे शुरू कर दिया है मौके पर पुलिस बलतैनात है इस्तानिय लोगों में इस हादसे के बाद हड़कंप मच गया सामने वीडियो में देखा जा सकता है कि किस तरह मजदूरों के परिवार वालों का रोरो कर बुरा हाल है साथ ही कंस्ट्रक्शन साइट पर देखा जा सकता है कि जेसीपी की मदद से मित्टी हटाने का काम किया जा रहा है घटना ने सुरक्षा मानकों की अंदेखी और मजदूरों की कारे स्थलों पर सुरक्षा को लेकर गंबीर सवाल खड़े किये हैं। घटना की सूचना मिलते ही इस्थानिय पुलिस और बचाव दल मौके पर पहुँच गए और ततकाल रहत कारे शिरू कर दिया। बचाव कर रहे बेहत सुनोती पून रहा क्योंकि धसी हुई मित्ती के नीचे कौछ और भी मजदूरों के फसे होने की संभावना है। घटना की जान चल रही है और प्रशासन ने भविश्य में ऐसी घटना से बचने के उपाव को लागू करने का आश्वासन दिया है। पूरा शेत्र शोक में डूबा है और पीडित परिवारों को हर संभव सहायता दीने का वादा किया गया है। अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रही हैं तो हमारे पीज को लाइक करें।